सन ऑफ मल्लाह मुकेश सहनी की तरफ से जन आंदोलन का बिगुल फूंक दिया गया है। मुकेश सहनी आज अखबार के पहले पेज पर छपे थे, उसके साथ एक लंबा चौड़ा संदेश था और बिगुल फूंक दिया गया कि अब बिहार में जन आंदोलन होगा। जन आंदोलन का मतलब कि जनता प्रखंड स्तर पर सड़क पर उतरेगी, वहां से आंदोलन की शुरुआत होगी और भाजपा की सरकार या भारतीय जनता पार्टी के नेता जो आरक्षण को खत्म करना चाहते हैं उनके खिलाफ लंबी लड़ाई लड़ी जाएगी। मुकेश सहनी ने बकायदा अपना नंबर जारी किया है, बताया है कि आप इस नंबर पर कॉल कीजिए, टोल फ्री नंबर है और कॉल करके आप जन आंदोलन से जुड़िए। और इसके बाद मुकेश सहनी ने सब कुछ बताया है कि कैसे भाजपा, भाजपा के जो नेता हैं, जनसंघ जो है पुराना वाला, उसके तमाम नेता कैसे मिलकर अति पिछड़ों की हकमारी कर रहे हैं, जो पिछड़ी जातियां हैं उनको आपस में लड़ा रहे हैं और सबको लड़ाकर वे आरक्षण को खत्म करना चाहते हैं। मुकेश सहनी ने एक लंबा चौड़ा संदेश दिया है, संदेश उन्होंने अति पिछड़ों के लिए लिखवाया है और क्या कुछ उन्होंने लिखवाया है, कौन सा नंबर जारी किया है, सब कुछ हम आगे वीडियो में आपको बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले तेजस्वी यादव लिखते हैं कि अति पिछड़ा आरक्षण की हुई हकमारी, सब मिलजुल कर लड़ेंगे भाई। मतलब कि अति पिछड़ों की आरक्षण को जो उनका हक था उसको छीना गया है, अब सब कोई मिलजुल कर एक साथ लड़ेगा। मुकेश सहनी ने जन आंदोलन का बिगुल फूकते हुए आगे संदेश में लिखा है कि 4 अक्टूबर 2022 को पटना उच्च न्यायालय में सुनाया गया फैसला एक प्रकार से आरक्षण पर सुनाया गया परंपरागत फैसला है, जो अति पिछड़ी वर्ग को दी जा रही संपूर्ण आरक्षण एवं प्रश्न चिन्ह लगाता है। मतलब कि जो आरक्षण है उस पर प्रश्न चिन्ह लगाता है। पटना हाई कोर्ट का जो फैसला है जिसमें नगर निकाय के चुनाव रोकने का जिक्र किया गया और नगर निकाय के चुनाव को रोक दिया गया। मुकेश सहनी आगे जिक्र करते हुए कहते हैं इसी संदेश में कि बिहार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का धन्यवाद कि उन्होंने हाई कोर्ट के फैसले के तत्काल बाद बिहार में नगर निकाय के सभी सीटों के चुनाव पर रोक लगाकर अति पिछड़ा वर्ग को पुनः संरक्षण देने का काम किए हैं। मतलब कि जो नीतीश सरकार है वो नगर निकाय के चुनावों को रोककर सर्वोच्च न्यायालय में जाने का फैसला लेती है और इसके लिए मुकेश सहनी धन्यवाद देते हैं कि अगर हाई कोर्ट के कहे अनुसार आरक्षण को खत्म करके चुनाव करवाया जाता तब अति पिछड़ों का पिछड़ों का नुकसान होता। यहां पर मुकेश सहनी बाकायदा यह भी बताते हैं कि आरक्षण कोई भीख नहीं है, यह संविधान के गर्भ से निकला है। पिछले 3000 वर्षों से जो भारत की उच्च जातियां हैं उनको 90% का अघोषित आरक्षण प्राप्त है।
यह बात मुकेश सहनी अपने संदेश में कहते हैं। जो खुला पत्र उन्होंने पूरे राज्य के अति पिछड़ों पिछड़ों के लिए लिखा है, उसमें वे कहते हैं कि जो अगड़ी जातियां हैं उनको अघोषित तौर पर तीन हजार साल से भारत में नब्बे प्रतिशत आरक्षण मिला हुआ है। इसके आगे वे जिक्र करते हैं कि भारत सरकार करिया मुंडा कमेटी दो हज़ार एक न्यायपालिका में आरक्षण के अनुसार संतानवे प्रतिशत जज हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में उच्च जाति के हैं। मुकेश सहनी बताते हैं कि इन कमेटियों की रिपोर्ट है कि जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज हैं उनमें संतानवे फीसदी तो केवल और केवल अगड़ी जाति के लोग हैं। इसके बाद मुकेश सहनी कई चीजों का जिक्र करते हैं, कहते हैं कि अब चौदह नवंबर दो हज़ार बाईस से पूरे बिहार में प्रखंड स्तर पर अति पिछड़ा आरक्षण को लेकर जो वीआईपी पार्टी उनकी है वो शंखनाद करने जा रही है। वो जनता से कह रहे हैं कि आप लोग जन आंदोलन से जुड़िए। हम नंबर बताते हैं जिसका जिक्र मुकेश सहनी ने किया है और एक नंबर जारी किया है जो कि टोल फ्री नंबर है। और मुकेश सहनी का कहना है कि आप इस नंबर पर कॉल कीजिए और इस जन आंदोलन से जुड़िए, जो जन आंदोलन प्रखंड स्तर पर गांव-गांव पर शुरू होगा। और जो केंद्र सरकार है, भाजपा की जो सरकार है, भाजपा के जो नेता हैं, उनके खिलाफ निरंतर चलेगा, तब तक चलेगा जब तक कि इनकी मांग पूरी नहीं हो जाती। मुकेश सहनी की तरफ से एक नंबर जारी किया गया है, जो नंबर है नौ एक पांच पांच नौ नौ शून्य दो तीन आठ। एक बार और हम नंबर दोहरा देते हैं, नंबर है नौ एक पांच पांच नौ नौ शून्य दो तीन आठ। यह वही टोल फ्री नंबर है जिस पर मुकेश सहनी कह रहे हैं कि आप लोग कॉल कीजिए, आप लोग कॉल कर कॉल करके जन आंदोलन से जुड़िए। और मुकेश सहनी पूरे बिहार के जो अति पिछड़ा समाज है उससे कह रहे हैं कि सबको जन आंदोलन से जुड़ना है और हम सबको मिलकर अपना हक छीनना है, क्योंकि आरक्षण कोई भीख नहीं बल्कि संविधान के गर्व से निकला हुआ है। बाकी मुकेश सहनी अब वाकई में भाजपा के लिए परेशानी बनते जा रहे हैं। भाजपा के खिलाफ उन्होंने जन आंदोलन का बिगुल फूंक दिया है। अब जन आंदोलन होगा तो निश्चित तौर पर भाजपा के खिलाफ माहौल बनेगा, निश्चित तौर पर भाजपा को नुकसान होगा। और कुल मिलाकर मुकेश सहनी यही चाहते हैं कि भाजपा को राज्य में वे बर्बाद करें। बाकी आप क्या सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे इसके संबंध में जो कुछ अन्य अपडेट आएगा, जो कुछ जानकारी आएगी, वो तमाम जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।